नमस्कार। तो आज के सेशन में हम यहाँ पे देखेंगे कि अगर आप ग्रेजुएशन बीए से करते हैं तो आपके पास लाइफ में क्या-क्या अपॉर्चुनिटी होती है। हालांकि जब हम ग्रेजुएशन करते हैं तो हम इस संशय में हमेशा रहते हैं कि हमें क्या करना चाहिए और अभी हमें लाइफ में आगे क्या बनना है या फिर क्या चुनना है, इन सब चीज़ों को लेकर काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूज़न होता है। बट don't worry, हम यहाँ पे समझते हुए चलेंगे कि अगर आपने ग्रेजुएशन बीए से किया है तो उसके बाद आपके पास लाइफ में क्या अपॉर्चुनिटी है, कौन से कोर्स करने चाहिए और उन कोर्सों के क्या फ़ायदे हैं, उसको भी देखेंगे। हालांकि ग्रेजुएशन अगर बीए से आपने किया है तो उसके बाद आप MBA, MSc IT, BPEd, MPEd, BEd और इसके साथ ही साथ में एमए, एलएलबी और तमाम प्रकार के कोर्स कर सकते हैं। लेकिन हर कोर्स करने के अपने एक फ़ायदे हैं और उसी को हम यहाँ पे डिस्कशन करेंगे। देखिए, अगर आप एक टीचर बनना चाहते हैं या आप अगर एक प्रोफेसर बनना चाहते हैं कि आपने जिस सब्जेक्ट से अपना ग्रेजुएशन बीए किया है उसके बाद आप यहाँ पर एमए कर सकते हैं। एमए आप किसी भी यूनिवर्सिटी से कर सकते हैं, चाहे वो बीएचयू हो, एलयू हो या फिर एयू, ठीक है। दूसरी बात ये है कि हर यूनिवर्सिटी अपना फॉर्म निकालती है पोस्ट ग्रेजुएशन का, उसको आप फॉर्म भरिएगा और जैसे ही आपका एनरोल होता है फर्स्ट ईयर में, वैसे ही आप नेट जेआरएफ देने के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। नेट जेआरएफ देने के बाद में आपको पीएचडी करना होता है जो कि पाँच साल का होता है। पाँच साल में करने के बाद आपको जो है सरकार की तरफ से थर्टी फाइव थाउजेंड तक यहाँ पे आपको पर मंथ आपको स्कॉलरशिप के तौर पर आपको पैसे मिलते हैं। आप उन पैसों से रिसर्च करते हैं और यहाँ तक कि स्टूडेंट का जो खुद का खर्चा होता है वो खुद भी संभाल सकते हैं। इसके बाद भी अगर आप वहाँ पे तैयारी करना चाहें तो वो तैयारी कर सकते हैं। यहाँ पे एमए करने के ये फ़ायदा हो गए। और दूसरा फ़ायदा हम अगर यहाँ पे देखें तो अधिकतर स्टूडेंट का जो ख्वाहिश होती है कि वो एक गवर्नमेंट जॉब चाहते हैं। गवर्नमेंट जॉब लाइक एसएससी, किसी डिफेंस सेक्टर में या फिर कोई भी जॉब। तो अगर आपको जॉब मिल जाती है तो ये बहुत अच्छी बात है, और अगर नहीं मिलती है तो आप प्रिपरेशन के साथ में भी आप इसकी तैयारी कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ में कई स्टूडेंट का ये भी सपना होता है कि वो यूपीएससी क्रैक करना चाहते हैं, इसलिए उन्होंने ग्रेजुएशन के तौर पर बीए के चुना होता है। तो मेरी सलाह उन स्टूडेंट को यही रहेगी कि हालांकि आप अपने सपने को बांधे रखिए, साथ में रखिए, लेकिन ये संभवतः कहा नहीं जा सकता कि आपका किस अटेम्प्ट में होगा। हाँ, अगर आपका आर्थिक स्थिति सही है और परिवार का आपके पास सहयोग है तो मैं डेफिनेटली कहूँगा कि आप यूपीएससी एक तरफ वेल फोकस होकर तैयारी कीजिए। हाँ, अगर आपके पास आर्थिक स्थिति सही नहीं है आपके घर की या फिर किसी तरीके से दिक्कत है तो मैं कहूँगा कि पहले आप गवर्नमेंट जॉब ले लीजिए, इसके बाद आप तैयारी कीजिए, क्योंकि आपके पास भरपूर समय रहता है जिसके माध्यम से आप तैयारी कर सकते हैं। क्योंकि अब नई शिक्षा नीति के अंतर्गत आपका जो बीएड है वो एक साल का कर दिया गया है, तो आप उसको भी देख सकते हैं। बीएड का भी हर एंट्रेंस एग्ज़ाम जो है निकलता है, कई कई कॉलेज में अपने बेसिस पे लेते हैं, कहीं पे एंट्रेंस एग्ज़ाम के बेसिस पे लिया जाता है एंट्री, तो कहीं पर उनके जो है मार्क्स के हिसाब से वो परीक्षा एंट्रेंस एग्ज़ाम करवाते हैं, उसके बेसिस पे वो एंट्री लेते हैं, तो आप उसके अकॉर्डिंग वहाँ पे देख सकते हैं। कि मेरा सलाह यही रहेगा कि अगर आपने ग्रेजुएशन कर लिया है तो आप बीएड कीजिए। बीएड देने के बाद में आप सभी एग्ज़ाम देने के लिए एलिजिबल हो जाएंगे, लाइक टीईटी, टीजीटी, पीजीटी और तमाम प्रकार के जो इन, टीचर्स के एग्ज़ाम होते हैं उनको आप देने के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। जैसे आप टेट देते हैं, सुपर टेट देना होता है, इसके बाद भर्ती निकलती है सरकार की तरफ से, इसके बाद वहाँ पे आपका हो जाता है, ठीक है। इसके साथ में अगर आपका टीचर्स लग जाता है तो उसके साथ में भी आप अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं, जैसा कि आप उसके क्षेत्र में भी बढ़ने के चांसेस बहुत आगे हैं, ठीक है। आप अगर टीचर बन भी जाते हैं तो उसमें भी बीओ से संबंधित आप जॉब यहाँ पे हैं तो आप उसको कर सकते हैं, परस्यू कर सकते हैं। इसके साथ ही में अगर आपका इंटरेस्ट है कि आप एक योगा टीचर बने तो उसके लिए आप बीपीएड कर सकते हैं। बीपीएड कोर्स भी आप Allahabad_University या फिर तमाम प्रकार के जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उनमें से कर सकते हैं, क्योंकि हर क्लास में, हर कॉलेज में जो होता है कहीं ना कहीं वो एक वैकेंसी या दो वैकेंसी आती है। तो अगर आपका इंटरेस्ट है डेफिनेटली ये कोर्सेज़ काफ़ी कम लोग करते हैं, तो आप इसको भी यहाँ पे कर सकते हैं। उसकी जानकारी के लिए आप वहाँ पर किसी भी कॉलेज के वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं। इसके बाद का करियर ऑप्शन अगर मैं बात करूँ तो एलएलबी का आता है। आप ग्रेजुएशन बीए करने के बाद में आप एलएलबी भी कर सकते हैं। दो साल का एलएलबी होता है। हालांकि यहाँ पे सलाह दी जाती है कि अगर आप बारह पास करते हैं, अगर आप एलएलबी करना चाहते हैं तो पाँच साल का बी एलएलबी होता है, उसको भी कर सकते हैं। बाकी आपके पास एमएससी IT और एमबीए के भी ऑप्शंस होते हैं, लेकिन इन सब कोर्सों में काफ़ी सारे पैसे लगते हैं और हम यहाँ पे एक मिडिल क्लास फैमिली को कंसीडर करके ये सारी इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं। तो हम यहाँ पे कहेंगे कि अगर आप एमबीए, अगर आपके पास आर्थिक स्थिति समय दोनों हैं तो डेफिनेटली आप इस कोर्स में जा सकते हैं। और अगर आप एमएससी IT से भी करना चाहें तो भी आप यहाँ पे एलिजिबल हैं, उसके लिए एलिजिबिलिटी आप वहाँ पे चेक कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ में अगर आप डिप्लोमा कोर्स करना चाहते हैं तो एक साल का डिप्लोमा कोर्स भी कर सकते हैं। I hope को आपको दी गई जानकारी समझ में आ गई होगी। अगर आपका किसी भी तरीके से डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से पूछ सकते हैं। Thank you so much. Keep loving, keep supporting and keep stay with us. Thank you so much.